Current और वोल्टेज के कैलकुलेशन के लिए हम एक न्यूमेरिकल दे रहे हैं। आप देखें कि here is one battery ten volt और पॉजिटिव टर्मिनल, यहाँ पर मान लो कि suppose V potential negative zero मान करके चलो, तो यहाँ से चलने के बाद टू resistances six and twelve current distribute हुई तो पैरेलल में हो गए। आगे बढ़ो फोर ओम, तो जो करंट यहाँ मेन थी वही मेन करंट यहाँ टू पार्ट्स में डिवाइड हुई, फिर मिल गई तो फिर वही करंट आई इसमें फ्लो करेगी। यहाँ थ्री एंड सिक्स पैरेलल, तो यहाँ पर करंट डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी मिल करके, फिर टोटल करंट निगेटिव पर पहुँच जाएगी। तो इस तरीके से करंट डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो ये सिक्स और ट्वेल्व का पैरेलल में ये हम लोगों ने निकाला, R one R two upon R one plus R two वाले फार्मूले से फोर ओम आ गया। तो यहाँ फोर ओम, ये फोर ओम, और फिर उसके बाद थ्री और सिक्स का R one R two upon R one plus R two के फार्मूले से निकाला, टू ओम आ गया। तो ये टू ओम और ऑल आर इन सीरीज, तो आई निकल आया, I equal to V upon R one plus R two plus R three. तो वी कितना है, V is your ten volt, V is your ten volt, four plus four plus two, one ampere, one ampere current आ गई। अब वन एम्पियर करंट से पहले potential डिफरेंस देख लो, तो जो ये सिक्स और ट्वेल्व ओम है तो इसका इक्विवेलेंट आया है फोर ओम, तो आई आर, तो आई है वन एम्पियर, यहाँ पर करंट आई की वैल्यू वन एम्पियर निकाला है। This current is one ampere. तो वन एम्पियर इंटू फोर तो फोर वोल्ट, यहाँ पर फोर वोल्ट, ये टू ओम है तो ये इसका two volt, one into two, two volt आ गया। तो पोटेंशियल डिफरेंसेस अगर सब पे पूछे, सिक्स ओम पर फोर वोल्ट, ट्वेल्व ओम पर फोर वोल्ट, फोर ओम पर फोर वोल्ट, थ्री ओम पर कितना आएगा, थ्री, थ्री ओम पर यहाँ potential डिफरेंस ये थ्री ओम पर टू वोल्ट और इस सिक्स ओम पर भी टू वोल्ट, थ्री ओम पर टू वोल्ट, सिक्स ओम पर टू वोल्ट, फोर ओम पर आपका फोर वोल्ट, और इसका जो सिक्स और ट्वेल्व का कंबाइंड आया था फोर ओम, इस पर भी फोर, तो फोर, फोर, एट और two, ten volt, ten volt total potential difference हो गया। Total potential difference two टेन वोल्ट हो गया। अब करंट हर एक में देख लो, तो यहाँ पर सिक्स ओम में आई वन, तो I one is equal to potential V upon R, six ohm में चाहिए तो I one equal to V is four, तो four upon six that is equal to two by three. I two is equal to V upon R two, तो यहाँ ट्वेल्व है तो फोर अपान ट्वेल्व कितना हो गया, वन बाई थ्री एम्पियर। इसमें करंट वन एम्पियर है ही। यहाँ पर थ्री पर टू वोल्ट potential डिफरेंस है तो two upon three I three, और आई फोर कितना होगा, two upon six one by three ampere. तो इस तरीके से टोटल आपका हो गया करंट डिस्ट्रीब्यूशन वोल्टेज। तो किसी भी सर्किट में आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। अब एक प्रिंसिपल हम आपको बता दें, Wheatstone bridge. Wheatstone bridge principle आपको बताने जा रहे हैं। ये आप कैपेसिटर में भी पढ़ चुके हैं, मैंने पढ़ाया था, प्रूव भी किया था। यहाँ पर क्या है, फाइव रेजिस्टेंसेस हैं, तो फोर रेजिस्टेंसेस तो क्वाड्रेटल के साइड से किया, R one, R two, R three, R four, R five B और डी के बीच जोड़ दिया। और यहाँ पर आपने ए और सी, ए और सी के बीच एक आपने लगाई बैटरी, ये ए है, ए और सी के बीच आपने बैटरी लगा दी, ए और सी के बीच बैटरी लगा दी। यहाँ से करंट आकर के आई वन इधर गई, आई टू इधर गई। आप चाहते हैं कि बी और डी में करंट ना फ्लो हो, ये कंडीशन मानिए, no current flow between B and D, तो बी का पोटेंशियल भी एक्स हो और डी का भी पोटेंशियल सेम पोटेंशियल हो तो करंट नहीं फ्लो होगी, क्योंकि potential डिफरेंस जीरो तो current zero. X X X X, तो V minus X is equal to I one R one, ये तो फार्मूला जानते हो। और V minus X is equal to I two और R three, V minus X equal to I two into R three. तो इससे क्या आएगा, I one R one equal to I two R three, यानी I two upon I one की वैल्यू निकालो, R one upon R three आ गया। ऐसे ही इस साइड में आओ, X minus zero equal to I one R two, X minus zero equal to I two R four, I two R four.
तो इससे I one R two equal to I two R four, तो I two upon I one R two upon R four आया। और I two upon I one R one upon R three आया। दोनों को इक्वेट करो, R one upon R three, तब यह आ जाएगा। इक्वेट करने पर आपका आएगा R one upon R three equal to R two upon R four. इसको आर टू ऐसे ले, ले आओ नीचे, आर थ्री वहाँ ले जाओ ताकि याद करने में आसान हो जाए। R one upon R two equal to R three upon R four. मतलब यह कंडीशन है कि अब आप इसको खूब डिटेल में याद करिए कि R one upon R two equal to R three upon R four हो तो बी डी आर में जो इसका डायगोनल है इसमें करंट ज़ीरो हो जाएगी, इस RESISTANCE को हटा दिया जाएगा। इस RESISTANCE को कैसे हटाया जाएगा, देखिए बोर्ड पर देखिए, ये ऐसे कर दो, ये ऐसे कर दो, अब हट गया। कैसे हटा? ऊपर ऊपर थोड़ा हटा दीजिए। अब ये आर फाइव वर्क नहीं करेगा, अब वर्क ये नहीं वर्क करेगा तो R one R two series में हो जाएंगे, आर थ्री और आर फोर सीरीज में हो जाएंगे। फिर जो आएगा वो आपस में पैरेलल कर देना, आंसर आ जाएगा। यही व्हीटस्टोन ब्रिज का प्रिंसिपल है। R one upon R two, R three upon R four, तो आर फाइव कैंसिल, हटा दो उसको, कोई फर्क नहीं पड़ेगा सर्किट पर।